हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल अयूबी जॉब्स अबडेट पर आज का ये वीडियो बहुत ही इंपोर्टेट होने वाला है तो प्लीज वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा आज जो आपकी वेकेंसी निकल के आई हुई हो बी टी एससी इसकी जो आपकी फुल फॉर्म होती है वो बिहार टेक्निकल सर्विस कमिशन यानि बी टी एससी वेरियस पोस्ट हेल्थ डिपार्टमेंट रीकुरूमेंट 2022 की तरफ से आपकी वेकेंसी निकल के आई हुई है वेरियस का आथ होता है भिन बिन यानि अलग- कितनी वेकेंसी है एंड इसका एड़टाइसमेंट नंबर क्या है अगर बात की जाए टोटल नंबर और सीट की तो इसकी संख्या बहुत ज्यादा है आपकी ये वेकेंसी 12,771 पदों पर निकाली गई है जो आप लोग के लिए बहुती बड़ी ऑप्रोचुनिटी की बात ह आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ओनलाइन डेट से लेकर जोब लोकेशन तर कम्प्लीटली बताऊंगी जैसे कि आपके फोर्म कब से कब तक भरे जाएंगे अप्लीकेशन फीस आपके क्या रहेगी इसमें आपकी एज कब से कब तक मांगी गई है क्वालिफिकेशन इसमें आपके क्या होनी चाहिए सेलेक्शन आपका कैसे होगा इसमें आपकी सेलरी क्या रहेगी सबसे अच्छी बात तो यह है कि यह वेकेंसी आपके ओल ओफ इंडिया रहने वाली है male and female दोनों ही कंडिडेट के लिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं ओनलाइन डेट यानि आपके जो फॉर्म है वो दो अगस यानि कल से आपके फॉर्म बना शुरू हो गए है दो अगस दो हज़र बाइस यानि कल से आपके फॉर्म बना शुरू हो गए है कब तक भरे जाएंगे तो आपके form 1 September 2022 तक भरे जाएंगे इस vacancy के लिए आपको एक मन्त का समय मिलेगा last day जो आपके fees payment की वो 1 September 2022 है application fees की बात करें तो application fees जो आपकी है general OBC EWS candidate के लिए 200 रुपे है SC और STPH यानि दिव्यांग जो candidate है उनके लिए 500 रुपे फीस है age limit की बात की जाए तो आपकी जो age count होगी वो 1 August 2022 से count की जाएगी जिसमें आपकी minimum age जो है 18 से 21 years यानि आपके post के हिसाब से आपकी age होगी maximum age आपकी जो male के लिए है वो 37 years है और जो female के लिए maximum age है वो 40 years है total number of vacancy एगर जो बात करें तो इसकी संख्याप के बहुत ज्यादा है आपकी ये vacancy 12,771 पदों पर निकाली गई है जो आप लोग लिए बहुत ही बड़ी बात है qualification इसमें क्या मांगी गई है qualification इसमें आपकी मांगी गई है 10th GMBSC Nursing Post Basic Nursing Degree Diploma के माध्यम से आप इस vacancy के लिए apply कर सकते है selection process जो आपका है वो metric no exam इसमें आपका होगा और salary जो आपकी रहने वाली है वो बावन सो से लेकर 20,200 रुपे तक रहेगी apply moon जो आपका है वो online यानि ये form जो आपके है वो online ही भरे जाएंगे और किसी माध्यम से नहीं job location जो आपकी है वो all of India है यानि male और female दोनों ही candidate इस vacancy के लिए apply कर सकते है आप बात करते हैं आपकी various post यानि इसके advertisement number के बारे में और post name and total post के बारे में post name जो आपका है ECG technician इसमें आपकी total seat की जो संक्या वो है 163 इसमें जो आपका advertisement number है वो 42022 है और आपकी जो extra technician जो post है उसमें total seat जो आपकी है 803 है इसमें जो आपका advertisement number है वो 52022 है फिर आपकी है OTA यानि इसकी जो full form होती है operation theater assistant की जो आपकी post है उसमें आपकी total post की संक्या जो है जो इसमें आपका advertisement number है वो 62022 है फिर आपकी जो post है female health worker यानि एनम की जो आपकी post है इसमें आपकी total seat की जो संक्या है वो 1709 है इसमें जो आपका advertisement number है वो है 72022 अगर जो आप इस frequency के लिए eligible है तो form के लिए जरूर अप्लाई करिएगा आपको इन्फोर्मेशन कैसी लगी comment section में जरूर बताइगा वीडियो को like करें और share करें बेल आइकन को भी प्रेस करने ताकि हमारा आने वाला कोई भी update आप मिस ना करें अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि government के लेश्टेर अप्डेट हम आपको regular provide कराते रहते ही जय हिंद जय भारत